हैं दिल्ली के कोंडली विधानसभा क्षेत्र में उप महापौर राजकुमार ढिल्लों जी के पास। आप पूर्व भाजपा प्रत्याशी कोंडली विधानसभा क्षेत्र भी रह चुके हैं, सह संयोजक बूथ प्रबंधन विभाग दिल्ली प्रदेश भाजपा भी रह चुके हैं और भी कई दायित्व इनको मिल चुके हैं, जैसे उपाध्यक्ष अनुसूचित जात मोर्चा दिल्ली भाजपा प्रदेश रह चुके हैं। आइए हम जानते हैं ये निरंतर स्वच्छता पे काफ़ी ध्यान देते रहे हैं। ढिल्लों जी, आप उप महापौर थे, निगम पार्षद थे, परंतु आज भी आप स्वच्छता पर विशेष ध्यान दे रहे हैं। लेकिन अभी दिल्ली में स्वच्छता के साथ साथ प्रदूषण एक बड़ी समस्या है, तो इस पर भी क्या आप कोई काम कर रहे हैं?
जी देखिए, सर्वप्रथम तो मैं HMTV को, HMTV के दर्शकों को बधाई देता हूँ, शुभकामनाएं देता हूँ और HMTV का भी धन्यवाद करता हूँ कि आप लोग समय-समय पर जनता की आवाज़ जनता के बीच में पहुँचाते हैं। तो आपको भी शुभकामनाएं देता हूँ कि आपका चैनल भी एक दिन बड़ा चैनल बने और आप जनता की आवाज़ को अच्छे से उठा सकें। अभी आपने स्वच्छता अभियान की बात की है, स्वच्छता अभियान मेरा बहुत प्रिय विषय है और दो तीन विषयों पर, पर्यावरण पर, स्वच्छता पर, वृक्षारोपण पर मैं विशेष ध्यान देता हूँ। और स्वच्छता अभियान तो मैं पहले से ही चलाता हुआ आया हूँ और आपने देखा भी होगा, जब मैं स्वच्छता अभियान चलाता हूँ खाली फ़ोटो खिंचाने के लिए नहीं चलाता। मैं एक अपना स्थान ले लेता हूँ कि इस 500 मीटर में, 500 गज में, 1000 गज में मैंने सफाई करनी है तो उसकी सफाई भी मैं ही करूँगा और कूड़ा भी मैं उठाऊँगा। तो उसको लोगों को प्रेरणा देता हूँ कि वो केवल फ़ोटो खिंचाने के लिए स्वच्छता अभियान न चलाएं, उसको निरंतर स्वच्छता हमारे आसपास बनी रहे, इतनी जागरूकता हमारे अंदर आए, क्योंकि हमें पता है कि जब तक देश का प्रत्येक नौजवान, प्रत्येक वासी, प्रत्येक माताएं बहनें स्वच्छता के प्रति जागरूक नहीं बन जाते तो तब तक ये सारे काम अधूरे हैं। मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, स्वच्छता वो मूल मंत्र है। ये स्वच्छता बना करके और पर्यावरण को साफ सुथरा बना करके, पेड़ पौधे लगा करके अपने बीच में, तो नौजवान जब तंदुरुस्त होकर के आगे बढ़ेंगे, अपने पैरों पर खड़े होंगे, तो इनके आशीर्वाद से, इनके नेतृत्व में हमारा भारत पुनः विश्व गुरु बनेगा, अखंड भारत बनेगा और आज के समय में सोने का शेर बनेगा। क्योंकि सोने की चिड़िया तो हमारा शेर हजारों साल पहले था हमारा भारत। अब हम सब स्वस्थ होकर के, अपने पैरों पर खड़े होकर के, अपने आसपास का माहौल को ठीक करके, अभी देखें ना दिल्ली में कितना पॉल्यूशन है, और जो दिल्ली में मौजूदा सरकार है वो पॉल्यूशन के नाम पर क्या कर रही है? केवल ड्रामेबाजी, एडवर्टाइजमेंट, करोड़ों रुपये होर्डिंग पे खर्च करना, लेकिन इतना पैसा जो एडवर्टाइजमेंट लगा रहे हैं करोड़ों रुपये, ये पोल्यूशन खत्म करने में लगाएं तो बहुत अच्छा रिजल्ट आ सकता है।
इसलिए मैं दिल्ली की जनता से अपील करता हूँ कि सरकार के भरोसे हम ना रहें, हम अपने आसपास के वातावरण को बिल्कुल साफ़ सुथरा स्वच्छ रखें, अपने आसपास इतनी हरियाली लगाएँ, इतने पेड़ पौधे लगाएँ कि हमें जीने के लिए शुद्ध वायु मिले, हमारे स्वस्थ रहने के लिए शुद्ध वायु मिले, हमारी उम्र कम ना हमारी उम्र बढ़े। तो इसलिए सरकार के भरोसे ना रहे, ये सरकार कुछ नहीं करने वाली है। हमें स्वच्छता पर और पर्यावरण पर, वृक्षारोपण पर हमने खुद ही विशेष ध्यान देना है।
जी बिल्कुल, हम स्वच्छ रहेंगे तो स्वस्थ रहेंगे, पर्यावरण वृक्ष लगाएँगे, पर्यावरण सही रहेगा तो प्रदूषण भी कम होगा। अच्छा ढिल्लों जी, ये चंद्रशेखर रावण द्वारा बनाई गई भीम आर्मी पार्टी के बारे में आपकी क्या राय है?
भीम आर्मी जो बनाई है, एक तो मैं इसमें बिल्कुल आपको खुले मन से, खुले दिल से कहना चाहता हूँ कि जो हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, जो हम सब की प्रेरणा है, जो पूरे भारत भारत के नहीं पूरे विश्व के नेता हैं, ने, पूरा विश्व उनको नेता मानता है, जिनके बताए हुए मार्ग पर हम सब चल रहे हैं और इतनी पॉजिटिव सोच उनकी थी कि आज हिंदुस्तान उनके बनाए हुए संविधान पर चल रहा है। लेकिन चंद्रशेखर जैसे लोग बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को जनता के बीच में, लोगों के बीच में खलनायक बना करके पेश कर रहे हैं, ये बहुत गलत बात है। ये आने वाला समय बिल्कुल बहुत गलत होगा। और विशेषकर ये वाल्मीकि समाज के बच्चों को टारगेट करते हैं, क्योंकि वाल्मीकि समाज इनको आसान टारगेट मिलता है। इनको टारगेट करके वाल्मीकि समाज के बच्चों को इसमें भर्ती कर रहे हैं, ताकि जो ये लड़ाई झगड़े करें, मुकदमेबाजी समाज के बच्चों पर लगे, गोली खाएँ तो समाज के बच्चे खाएँ, मुकदमे से समाज के बच्चे खाएँ और नेता ये बने। तो मैं अपने बच्चों से भी अपील करना चाहता हूँ कि ये केवल नेता बनने के लिए कर रहे हैं। जब ये नेता बन जाएँगे तो और ये फिर तुम्हें पूछने वाले नहीं हैं। और मैं गारंटी के साथ कहता हूँ कि ये जो सब ड्रामेबाजी है भीम आर्मी की, ये पॉलिटिकल उसमें आकर के चुनाव लड़ेंगे और नौजवान बच्चों को जब चुनाव लड़ेंगे तो एक भी बच्चे को किसी को ये टिकट नहीं देंगे। केवल ये फिर अपने लोगों को, दूसरे लोगों को टिकट की लाइन में ले आएँगे, उनको चुनाव लड़ाएँगे और बच्चों का शोषण करके उनको उनके हाल पे छोड़ देंगे। क्योंकि इनको बहुत अच्छे से पता है कि जो वाल्मीकि समाज है वो पूरे हिंदू समाज का रक्षक है। अगर किसी ने रक्षा की है तो वाल्मीकि समाज ने की है। इसीलिए लोग वाल्मीकि समाज के नौजवानों को टारगेट कर रहे हैं कि अन्य जातियों से उन्हें भिड़ा करके उन्हें खलनायक बनाए, उनके ऊपर मुकदमे चले, वो गोलियाँ खाएँ। तो ये बहुत गलत भीमराव अंबेडकर जी के नाम को जो इस्तेमाल कर रहे हैं और जो भीम आर्मी है, ये बहुत गलत रास्ते पर हमारे बच्चों को लेके जा रहे हैं। मैं अपने बच्चों से निवेदन करता हूँ कि वो इनके बताए हुए मार्ग पे ना चलें। आप अपने समाज में रह करके काम करें, समाज का उत्थान करें, समाज को आपकी ज़रूरत है। ऐसे पार्टी में ना जाए जो आपको गलत रास्ते पर लेकर के जाए। इन्होंने तो हमारे भगवान महर्षि वाल्मीकि जी को ही नीली वर्दी पहना दी, मैंने कहीं पे देखा था और कईयों ने मुझे बताया भी कि जो भगवान जी की उन्होंने फोटो बना नीली वर्दी में पहना दी है। अरे जो भगवान महर्षि वाल्मीकि हैं वो त्रिकालदर्शी हुए हैं, भगवाधारी हैं, उनको तो ऊपर भगवा वस्त्र होने चाहिए या सफ़ेद वस्त्र होने चाहिए। नीले वस्त्र का तो साधु संत का कोई मतलब ही नहीं है।
जी बिल्कुल ढिल्लों जी, जो नौजवान नवयुवक हैं उनको किसी के भड़कावे में नहीं आना चाहिए।
और जनहित और समाज हित का कार्य करते रहना चाहिए। अच्छा ढिल्लों जी, मोदी जी के तर्ज पर अभी दीपावली पर केजरीवाल जी ने पूजा किया है अक्षरधाम मंदिर में और उन्होंने ये भी संदेश लोगों को दिया था कि जब सभी एक लाख दो करोड़ लोग एक साथ पूजा करेंगे तो उसमें ऐसी तरंगें निकलेंगी कि जिससे दिल्ली का उत्थान होगा और सारे रोग दोग दूर हो जाएँगे। आपका क्या कहना है इस बारे में?
केजरीवाल जी, पूरी जनता को पता है कि केजरीवाल जी नौटंकी ज़्यादा करते हैं और वो मोदी जी के रास्ते पर चलना चाह रहे हैं। जैसे मोदी जी कहते हैं कि हमारे देश के 130 करोड़ लोग, तो उन्होंने दिल्ली में कहना शुरू कर दिया दिल्ली के दो करोड़ लोग। और जैसे मोदी जी ने आह्वान किया था कि भाई सभी ताली थाली बजा करके जो कोरोना योद्धा है उनका सब धन्यवाद करेंगे, एक दीप दिवाली पर एक दीप नौजवानों के नाम पे भी जलाएँगे। तो केजरीवाल ने सोचा कि तुम भी ऐसा ऐलान करो तो सारी दिल्ली तुम्हारे रास्ते साथ पूजा करेगी, तुम्हारे पीछे लगेगी। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ, वो बिल्कुल फेल हुआ। दिल्ली के लोगों ने अपने तरीके से अपने अपने समय पर पूजा की है, किसी ने भी एक टाइम पर उनके बताए हुए उस पर पूजा नहीं की। वो तो केवल अपने घरेलू पूजा करने के लिए वहाँ गए थे। तो उन्होंने सोचा कि मैं पूरी दिल्ली को उसमें जोड़ लूँगा तो वाहवाही लूट लूँगा, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। दिल्ली की जनता बहुत
छठ पूजा पूर्वांचल का मुख्य त्यौहार माना जाता है, लेकिन दिल्ली सरकार ने संयुक्त पूजा करने पर पाबंदी लगा रखी है। ऐसे में आपका क्या कहना है?
जी देखिए, मैं केजरीवाल जी से कहना चाहता हूँ कि पूर्वांचल के लोगों की भावना का सवाल है, उनके धार्मिक भावना का सवाल है। वो बड़ा त्यौहार है छठी मैया का, छठ पूजा। इनकी इस छठ पूजा को, पर्व को मनाने के लिए उनको इजाज़त देनी चाहिए। मैं केजरीवाल जी से पूछना चाहता हूँ कि आप सिनेमा हॉल खोल रहे हैं, आप साप्ताहिक बाजार लगा रहे हैं, और इसने भयंकर जब कोरोना काल आया था शुरू शुरू में, उसमें आपने कुछ दिन के बाद ही दारू बेचने की इजाज़त दे दी, लोग बाग दारू खरीदने लगे लाइन में जा जा कर के। तो जहाँ एक तरफा आप दारू बेचने की इजाज़त दे रहे हैं, साप्ताहिक बाजार लग रहे हैं, सिनेमा हॉल खुल रहे हैं, तो छठी मैया का पर्व मनाने की आप इजाज़त क्यों नहीं दे रहे? इनकी भावना को क्यों ठेस पहुँचा रहे हैं? आज छठी मैया का पर्व मनाने के लिए भक्त लोग पूर्वांचल के लोग बिहार में जा रहे हैं। अब उनका समय भी खराब हो रहा है, उनका पैसा भी खराब हो रहा है, वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हैं। तो मैं केजरीवाल जी से अपील करता हूँ, निवेदन करता हूँ कि वो छठी मैया के पर्व को धूमधाम से मनाने की इजाज़त।
ढिल्लों जी का कहना है कि जब शराब खुल सकता है, साप्ताहिक बाज़ार खुल सकते हैं, सिनेमा हॉल खुल सकते हैं, तो सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क के साथ छठ पर्व क्यों नहीं मनाया जा सकता है? HMTV Live के लिए सहयोगी चेतन शर्मा के साथ मैं नीरज पांडे।